तो गाइस कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूं आप सब बढ़िया होंगे। भाई दिवाली आने वाली है तो आज की इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं Diwali special free fire video editing. Video के शुरू में आपने एक छोटा सा ट्यूटोरियल देख लिया है, बस आज की इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि इस तरह की वीडियो एडिटिंग कैसे करते हैं और स्टेप बाय स्टेप बहुत ईजी तरीके से सिखाने वाला हूं, तो वीडियो को कंप्लीट देखना। तो चलिए फिर वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। बढ़िया, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो गाइस यहाँ पर हमें सबसे पहले क्या करना है, अपना एक गेम प्ले रिकॉर्ड करना है कुछ इस तरह से जैसे मैंने यहाँ पर कर रखा है। उसके बाद आपको करेक्टर को कुछ इस तरह से खड़ा करना है कि उसके बैकग्राउंड में यहाँ पर आसमान दिखे, ठीक है। यहाँ पर इतना करने के बाद आपको एक इमोट मार लेना है। जब आपकी ये स्क्रीन रिकॉर्ड हो जाए उसके बाद आपको वीडियो को कर लेना है सेव। सेव करने के बाद गाइस आपको क्या करना है, इसे काइन मास्टर में लेना है जिस तरह से मैंने यहाँ पर ले रखा है। अब हमें क्या करना है, वीडियो को थोड़ा सा आगे बढ़ाना है। वीडियो को आगे बढ़ाने के बाद जहाँ पर ये इमोट स्टार्ट होता है, इमोट स्टार्ट होने पर हमें वीडियो को रोकना है और आपको ऊपर कैंची दिखेगी, कैंची पे क्लिक करना है और जो फर्स्ट वाला ट्रिम है इस पर हमें क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइस हमें आगे वीडियो को बढ़ाना है। वीडियो को आगे बढ़ाएंगे, जहाँ पर ये इमोट ख़त्म होता है वहाँ पर लास्ट में लाना है। तो इस तरह से धीरे धीरे वीडियो को आगे बढ़ाएंगे और इमोट ख़त्म हो गया, वहाँ पर हमें क्या करना है, इस बार हमें थर्ड नंबर वाले पर यहाँ पर करना है स्प्लिट एंड प्ले हेड पे। तो थर्ड नंबर पर जब हम क्लिक करेंगे तो ये वीडियो दो पार्ट में हो जाएगी, ठीक है। फिर हमें वीडियो को आगे बढ़ाना है कुछ पाँच सेकंड तक, आपको पाँच सेकंड तक लाना है। तो मैं धीरे धीरे पाँच सेकंड पर लाता हूँ। तो पाँच सेकंड पर लाने के बाद इस बार हमें यहाँ पर क्लिक नहीं करना है, इस बार हमें क्या करना है, सेकंड वाले पर क्लिक करना है, यानी हमें जो लास्ट का भाग है इसको हमें कट कर लेना है, ठीक है। अब ये वीडियो इतनी हो गई। एंड इसके बाद गाइस यहाँ पर हमें फर्स्ट वाले पर क्लिक करना है और फर्स्ट वाले पर क्लिक करने का इसको कर देंगे डिलीट। डिलीट क्यों किया है ये मैं आगे बता दूंगा, ठीक है। इसके बाद गाइस यहाँ पर हम इस वाले पार्ट पर क्लिक करेंगे और इसके एडजस्टमेंट पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। एडजस्टमेंट पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, जो आपका थर्ड नंबर का ऑप्शन दिख रहा है ये वाला, इस पर हमें क्या करना है, इसको सत्तर पर रखना है, ठीक है। सत्तर या अस्सी पर आप रख सकते हैं। उसके बाद ओके कर देंगे। ओके करने के बाद गाइस यहाँ पर हम इसको कर देंगे सेव। जब गाइस ये सेव हो जाए तो हमें सिंपल बैक कर लेना है। बैक करने के बाद गाइस आपको क्या करना है, एक ऑप्शन दिखेगा ये वाला, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। एक यहाँ पर अंडो वाला ऑप्शन दिखेगा ये इस तरीके से, तो ये वाला आपको ऑप्शन दिखेगा ना, तो हमें सिंपल इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आपको दो तीन बार क्लिक करना है। जब आप इस पर दो तीन बार क्लिक करेंगे तो आपकी फाइल अंडू हो जाएगी, यानी आपकी बैक हो जाएगी, जैसे हमने जो डिलीट करी थी वो आ जाएगी वापस, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, हमें आपकी सेकंड वाले पार्ट को डिलीट कर देना है। एंड अब यहाँ पर आपको जाना है मीडिया में। मीडिया में जाने के बाद आपको ब्लैक कलर ले लेना है। ब्लैक कलर लेने के बाद आपको बैकग्राउंड लेने के बाद आपको क्या करना है, तो हमारा पाँच सेकंड था, पाँच सेकंड पे लाना है और लास्ट से यहाँ से ट्रिम कर लेना है, पाँच सेकंड तक इसको रखना है, ठीक है। अब गाइस यहाँ पर क्या करना है, आपको फर्स्ट वाले पर क्लिक करना है, एडजस्टमेंट में जाना है और जो थर्ड नंबर वाला ऑप्शन था इसको हमें बढ़ाना है सत्तर पे, ठीक है। तो सत्तर पर हम इसको कर देंगे। उसके बाद हम कर देंगे इसको इस तरह से प्लस पे। प्लस पे लाने के बाद आप इसके बाद गाइस यहाँ पर हम जाएंगे लेयर पे, उसके बाद जाएंगे मीडिया में। मीडिया में जाने के बाद जो हमने अभी एक फ़ाइल एक्सपोर्ट की थी ना, जो हमने अभी वीडियो एक एक्सपोर्ट की थी, उसको ले लेंगे ये वाली को, ठीक है। इसको हम फुल स्क्रीन पर एडजस्ट करेंगे कुछ इस तरह से। आप यहाँ पर अच्छे से यहाँ पर एडजस्ट करना। उसके बाद यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको कर देंगे ओके। ओके करने से पहले आपको यहाँ पर क्रोमा की ऑन कर लेनी है। क्रोमा की ऑन करने के बाद आपको जो नीचे वाला दिख रहा है इसको आपको इस तरह से लाना है कुछ अड़सठ या सत्तर तक, ठीक है। यहाँ पर लाना है। आपको जो बैकग्राउंड ब्लैक दिख रहा है ये ब्लैक हो जाए, इस तरह से एडजस्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर ये हो गया डन। इसके बाद हम फिर से जाएंगे लेयर पे एंड मीडिया में। इसके बाद आपको एक पैक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वो आपको डाउनलोड कर लेना है डिस्क्रिप्शन से। ये वाला पैक आपको मिल जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको फुल स्क्रीन पर कुछ इस तरह से एडजस्ट करेंगे और साथ में यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लाएंगे और आप यहाँ पर आपको एक ऑप्शंस देखने को मिलेगा ब्लेंडिंग का। तो आपको सिंपल है, इस ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आपको स्क्रीन वाले पर कर देना है। तो जब आप स्क्रीन वाले पर करेंगे तो आपका जो ब्लैक कलर है ये हट जाएगा। इसके बाद हम फिर से जाएंगे लेयर पे और मीडिया में। इसके बाद आपको एक पैक और ले लेना है, ये पैक भी डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उसको वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लेंगे। ये भी हम फुल स्क्रीन पर लाएंगे और उसके बाद इसको ऊपर लाकर कुछ इस तरह से स्काई की तरफ रख देंगे, ठीक है। इसके बाद आपको ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। यहाँ पर हम आएंगे, फिर से हम क्या करेंगे, ब्लेंडिंग पे आएंगे और स्क्रीन पर और कर देंगे इसको ओके, डन, ये हो गया। इसके बाद गाइस यहाँ पर हमारा नेक्स्ट काम जो है वो हमें ये करना है कि इस वाली वीडियो को क्लिक करना है, उसकी आवाज़ बंद कर देना है। सारे जितने भी आपके यहाँ पर जो हमने पैक लिए हैं सारे की यहाँ से आपको आवाज़ बंद कर लेनी है और यहाँ पर हमारी वीडियो हो चुकी है तैयार। उम्मीद करता हूँ गाइस आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा और एक अच्छी सी comment भी कीजिएगा। फिर से एक बार बोला हूँ, अगर इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।